जैहिन दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल जैकपूर पे तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अभी आप लोगों का नोटिफिकेशन जैसे की आच चुका है कि मॉडल प्रस्ण पत्र आप लोगों के लिए तैयार हो गय तो किस तरह से मॉडल प्रस्ण पत्र में पूछे जाते हैं क्लास 10 में अभी तक आप लोग क्लास 9 में थे हैं 10 में और 10 में सब्जेक्टिव की सदहर पर आएगा वह हम आपको बताएंगे प्रिवेस यर मॉडल कोश्चन पेपर को दिखा करके और कितना इंपोर्टेंट हो तो सब्सक्राइब कर लिजेगा फाइनल एक्जाम की तयारी के लिए साथ ही साथ आप अपने वाट्सप गुरूप को जरूर जोइन कीजिएगा लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है या नहीं तो दिये गए नंबर पर संबर्क कर सकते हैं तो अभी मेरे पास जो इस बार जो संख्या कर दिया गया है वो तीस कर दिया गया है तो यहां पर यह याद रखने वाली संभावना है कि हर एक मॉडल कोश्चन पेपर सीजा अगर आपका दो सेट देगा या फिर तीन सेट देगा वैसे पांस सेट देना चाहिए पहले पांस सेट आता था इसके आप लगाताप जो है सेट की संख्या कम कर दी गई अब सेट की संख्या कम कर दी गई है तो आप कोश्चन बह undertake सुचछन हर एक सेट से पूझने कि संभावना पांच हो चुकी है यानि कि आप 2 सेट आएगा तो दस सवाल देखने को मिलेगा तीन सेट आएगा 15 सवाल देखने को मिलेगा अगर 5-6 आ जाए तो फिर आप लोगों का लगबग 25 सवाल आप लोगों का model question paper से ही देखने को मिल जाएगा तो ये तो आप लोगों को समझ में आ गया अब देखिए objective में इस तरह से सवाल आपको मिलेंगे एक question दिया जाएगा चार options दिया जाएगा तो और ये practice के लिए ही दिया जाता है आप लोगों को ताकि आप लोगों के एक्जाम में नंबर अच्छे अच्छे आप आएं तो ये तो हो गया objective का तो चलिए आप लोगों को subjective दिखाते हैं section 1 में आप जिसे question देखोगे तो यहाँ पर आपको जिसे बोलेगा कि दो नंबर वाले सवाल जो है आपको 5 को हल करने लेकिन सवाल आपको यहाँ पर साथ दिया रहे गा तो ऐसा नहीं है कि आप पान्च ही सवाल हल करना ऐसा बिल्कुल भी नहीं है आपको सातों का सातों कर ही हो जाएगा तो future सब्सक्राइब nhi जो होता है झाल यदर होंगे आपको और फिक्रोंद तौन की बारुच का मतलब किया हो आप द लुगर सवालों करना है पंच हो पुए आपको सवाल दिए गये हैं लेकिन इसमें इसा आंसर आपको करना है तक सब्सक्राइब का सब्सक्राइब करना है ति कि सब्सक्राइब आपको एक जे loan से लेकिन आप लोगों को हर एक model set के लिए ही नियम लागू करेगा अब बात करते हैं हमsm частency की बारे में section C में आपको क्या बोला है कि a रहे हूं कि एक सवाल पांच नंबर कर लेकिन आप तीन सवालों के उत्तर देना है लेकिन अगर आप इसको धेन्थाः से दिक बोगी तो एकड लेकिन डोट यफशन स्वाह सते स्वाही होता हम आपको बता देना चाहते हैं कि इसका section B और section C subjective question नहीं सकते हैं अगर आप लोग त्यारी कर रहे हो तो subjective में याद रखिएगा subjective में आपका section B और section C काफी important होता है section B वाले section C वाले question को सभी लोग अच्छे से कर लिजेगा आशा करते हैं आप लोगों को आज की ये जानकारी अच्छी लगी होगी चैनल पे पहली बारा हैं तो subscribe जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों को share जरूर कीजिएगा इसके इलावा WhatsApp गुरूप को join करना बिलकुल भी मत भूलिएगा जब आपके पास notification नहीं जाती है तो हम WhatsApp के माध्यम से आपको notification भेजते हैं मिलते हैं नेक्स्ट अगले वीडियो में Thank you